संसार व्यवहार से जुड़े कई महत्वपूर्ण नियम और संयम शास्त्रों में बताए गए हैं। इस विषय पर चर्चा करते हुए हम जानेंगे कि किस तरह से हमारे आचरण और मर्यादाएं हमें सुखी, स्वस्थ और समृद्ध जीवन की ओर ले जा सकती हैं। यह वीडियो आपको संस्कारों और संयम के महत्व को समझाने का प्रयास करेगा। स्वागत है आपका हमारे चैनल पर, जहां हम आपके लिए लेकर आते हैं पवित्र शास्त्रों और धर्म ग्रंथों के अमूल्य ज्ञान को। आज हम जानेंगे गर्भाधान के वह रहस्य और उपाय जो आपके जीवन में सुख, शांति और समृद्धि ला सकते हैं। एक ऐसा अनुष्ठान जो केवल संतान प्राप्ति का ही मार्ग नहीं है, बल्कि भविष्य में एक उत्तम आत्मा को आमंत्रित करने का अवसर भी है। इस वीडियो में हम आपको शास्त्रों के आधार पर बताएंगे गर्भाधान के प्रत्येक पहलू का महत्व और विधि। वीडियो को अंत तक देखें, क्योंकि इसमें छिपे हुए रहस्य आपके जीवन में चमत्कारी बदलाव ला सकते हैं। यदि आपको हमारे चैनल का यह प्रयास अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक शेयर करें। हमें आपके सहयोग की आवश्यकता है ताकि हम आपके लिए ऐसे ही महत्वपूर्ण और प्रेरणादायक कंटेंट ला सकें। हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि इस विषय पर आपकी क्या राय है। चलिए अब शुरू करते हैं हमारे आज के इस अनमोल और ज्ञानवर्धक विषय की यात्रा। विवाहित दंपत्ति के जीवन में संयम और ब्रह्मचर्य का पालन अत्यंत महत्वपूर्ण माना गया है। यह न केवल पति पत्नी के संबंध को शुद्ध और मजबूत बनाता है, बल्कि उनके स्वास्थ्य और आध्यात्मिक जीवन को भी संवारता है। शास्त्रों के अनुसार अमावस्या, पूर्णिमा, चतुर्दशी, अष्टमी जैसे विशेष तिथियों में स्त्री समागम से बचना चाहिए। इन तिथियों का संबंध आत्मिक और शारीरिक संतुलन से है और इनका उल्लंघन करने से कई नकारात्मक प्रभाव हो सकते हैं। ब्रह्म वैवर्त पुराण के अनुसार दिन और संध्याओं में नींद या स्त्री सहवास से बचना चाहिए। ऐसा करने से कई जन्मों तक दरिद्रता और रोग का सामना करना पड़ सकता है। कुछ विशेष रात्रियां जैसे अमावस्या, पूर्णिमा, जन्माष्टमी, शिवरात्रि और नवरात्रि के समय स्त्री सहवास को वर्जित माना गया है। इन तिथियों पर संयम रखने से आत्मिक शक्ति और आंतरिक शांति बनी रहती है। जन्मतिथि, माता पिता की मृत्यु तिथि और कुछ विशेष नक्षत्र जैसे अश्विनी, रेवती, भरणी आदि के समय स्त्री सहवास से बचना चाहिए। इसका उल्लंघन करने पर नकारात्मक प्रभाव पड़ सकते हैं। पराई स्त्री के साथ संबंध बनाने से न केवल आयु का नाश होता है, बल्कि व्यक्ति के मानसिक और आध्यात्मिक पतन का भी खतरा रहता है। शास्त्रों में इसे एक गंभीर पाप माना गया है। स्कंद पुराण में कहा गया है कि दिन में स्त्री सहवास से आयु का ह्रास होता है। ऐसा करने से मनुष्य की ऊर्जा का क्षय होता है और उसके जीवन में कई कठिनाइयां उत्पन्न होती हैं।
स्त्री के मासिक धर्म के 4 दिनों में शास्त्रों में स्त्री सहवास से परहेज करने की बात कही गई है। ऐसा करने से दोनों के शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य में संतुलन बना रहता है। संयम और नियमों का पालन हमारे जीवन को एक नई दिशा दे सकता है। ये नियम हमारे शारीरिक, मानसिक और आत्मिक स्वास्थ्य को बनाए रखने में सहायक होते हैं। अगर हम इन मर्यादाओं का पालन करेंगे तो जीवन की हर कठिनाई को आसानी से पार कर सकते हैं। हिंदू धर्म के शास्त्रों में ऋतुकाल की रात्रियों का विशेष महत्व बताया गया है। ऐसा माना जाता है कि 11वीं और 13वीं रात्रि को छोड़कर अन्य रात्रियों में गर्भाधान करना श्रेष्ठ होता है। शास्त्रों के अनुसार इन दिनों में गर्भाधान करने से उत्तम संतान प्राप्त होती है। यदि पुत्र की कामना हो तो ऋतुकाल की 4, 6, 8, 10 या 12वीं रात्रि का चयन करना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार इन दिनों में गर्भाधान करने से पुत्र प्राप्ति की संभावना अधिक होती है। वहीं यदि पुत्री की इच्छा हो तो ऋतुकाल की 5, 7 या 9वीं रात्रि का चयन करें। इन दिनों में गर्भाधान से पुत्री की प्राप्ति संभव होती है। शास्त्रों के अनुसार कृष्ण पक्ष में गर्भ रहने से पुत्र और शुक्ल पक्ष में गर्भ रहने से पुत्री की प्राप्ति होती है। रात्रि के शुभ समय में से भी प्रथम 15 और अंतिम 15 मिनट का त्याग करके बीच के समय को गर्भाधान के लिए शुभ माना गया है। हर दिन का एक विशेष शुभ समय माना गया है। आइए जानते हैं किस दिन के कौन से समय में गर्भाधान करना श्रेष्ठ होता है। रविवार का शुभ समय है 8 से 9 और 1:30 से 3 बजे तक। गर्भाधान की रात से 3 दिन पहले से ही तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। इस दिन संध्या से पूर्व स्नान और स्वच्छ वस्त्र पहनकर इष्ट देव की पूजा करनी चाहिए। गर्भाधान को यज्ञ माने और यज्ञ की भावना रखें। इस समय विलास के भाव से दूर रहें। गर्भ के दौरान दंपति परमात्मा में चित्त वृत्तियों को स्थिर कर उत्तम आत्माओं का आवाहन करें कि उनके परिवार और समाज के कल्याण के लिए एक पवित्र आत्मा जन्म ले। गर्भाधान की रात को दाएं पैर से शैया पर चढ़कर निम्नलिखित मंत्र का उच्चारण करें। अहिरसि आयुरसि सर्वतः प्रतिष्ठासि धाता त्वाम दधातु। गर्भाधान के समय मन पूरी तरह ध्यानस्थ रहे। ऐसा करने से गर्भधारण की क्रिया सफल होती है और संतोषजनक परिणाम प्राप्त होते हैं। हे ब्रह्मांड की पवित्र आत्माओं, हमारे परिवार, समाज और देश की भलाई के लिए इस पवित्र कार्य में हमारा सहयोग करें।